हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। आज का जो टॉपिक है वो एचआर फंक्शन से रिलेटेड है दोस्तों। इस टॉपिक का नाम है Full & Final Settlement. आज मैं बताऊंगा कि Full & Final Settlement का मीनिंग क्या होता है, इसको क्यों किया जाता है, उसमें क्या-क्या Steps इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है बेसिकली। ठीक है, Full & Final Settlement को हम नॉर्मली FNF भी बोलते हैं, FNF प्रोसेस भी बोलते हैं। एक ऐसा प्रोसेस होता है जो कि किया जाता है जब कोई एम्प्लॉय जो है कंपनी में पेपर डाल देता है या रिजाइन कर देता है। ठीक है, तब ये तब किया जाता है। ठीक है, Full & Final Settlement में एक और चीज होती है कि इसको जो है एम्प्लॉय को जो सैलरी है, लास्ट मंथ की जो सैलरी है वो दी जाती है अलॉन्ग विद बोनस। उसने कितना बोनस अर्न किया है, ठीक है, उसके साथ और प्लस जो जितना भी टैक्स डिडक्शन होना है, ठीक है, टैक्स को डिडक्ट करने के बाद उसकी सैलरी में उसका जो भी बोनस वगैरह बनता है वो ऐड करने के बाद और जो है उसकी लास्ट मंथ की सैलरी दी जाती है। ठीक है, तो जो उसके फाइनल सैलरी दी जाती है, इसमें Full & Final Settlement हम देखते हैं। अब यूजली जो FNF है वो किया जाता है 45 डेज के बाद। ठीक है, जिस भी एम्प्लॉय का जो लास्ट वर्किंग डे होता है कंपनी में, उस लास्ट वर्किंग डे से 45 डेज के बाद जो है Full & Final Settlement basically किया जाता है उसका दोस्तों। तो इसका कहने मतलब यहाँ पे ये आ जाता है कि आप लोगों को जो फाइनल डेज की सैलरी है, जो फाइनल मंथ की सैलरी है, वो आपको पूरे के पूरे Full & Final Settlement के साथ जो है 45 डेज के बाद मिलती है। उसमें आपका बोनस वगैरह सब इंक्लूड हो जाता है, जो भी टैक्स वगैरह कटते हैं वो सब काट के आपको 45 डेज के बाद आपको जो है आपकी सैलरी मिलती है। ठीक है, और कभी कभार इनमें जो है एग्जिट इंटरव्यूज और फीडबैक सर्वे भी जो है Full & Final Settlement का हिस्सा होते हैं दोस्तों। ठीक है, आ, मैं एग्जिट इंटरव्यू और फीडबैक सर्वे के लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें आप लोगों को उस, इसके प्रोसेस के बारे में भी बता दूंगा डिटेल में। ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आज के इस वीडियो में पूरा फोकस जो है Full & Final Settlement पे ही रखेंगे। तो चलिए दोस्तों अगली स्लाइड में चलते हैं। इस स्लाइड में मैंने बताया है कि जो Steps होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं Full & Final Settlement को करने के लिए। ठीक है, वैसे देखा जाए तो टोटल 11 Steps हैं इन्वॉल्व होते हैं इसमें। ठीक है, सबसे पहला स्टेप होता है कि जब कोई एम्प्लॉय रिजाइन देता है, रेजिग्नेशन देता है, तो जो ड्यूली अप्रूव्ड रेजिग्नेशन है, ठीक है, यहाँ पे सप्रेशन लेटर से मेरा मतलब रेजिग्नेशन लेटर से ही है कि जब वो रेजिग्नेशन लेटर मिलता है, ठीक है, जब एचआर के पास आ जाता है तब वो प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाता है FNF का। ठीक है, तो जैसे ही उसके पास ड्यूली अप्रूव्ड सप्रेशन लेटर आ जाता है, देन उसके बाद वो क्या करता है एचआर, वो चेक करता है कि कोई अपन जो एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय को बोलता है कि आप जाके जो है नो ड्यू सर्टिफिकेट जो है हर एक डिपार्टमेंट से साइन करवा लीजिए, क्योंकि हर एक डिपार्टमेंट उसको देखना पड़ेगा कि कहीं कोई ड्यू तो नहीं रह गया है, चाहे वो आईटी डिपार्टमेंट हो, चाहे वो फाइनेंस डिपार्टमेंट हो, कहीं भी। ठीक है, तो वो नो ड्यू स्लिप साइन होता है। उसके बाद एम्प्लॉय की लीव्स चेक होती हैं कि कितनी लीव्स रह गई हैं, कितनी रिम्बर्स करनी है, आ, कि कितनी काटनी है, वो पूरा जो है चेक होता है। तो लीव इम्बैलेंस जो है चेक किया जाता है, पीएलसीएल दोनों। फिर उसके बाद अगला आता है ग्रेजुएटी चेक होती है कि कंपनी में कितने समय तक काम किया है एम्प्लॉय ने, क्या वो चार साल काम किया, पाँच साल काम किया, दस साल काम किया, डिपेंडिंग ऑन इट कि उस उसका टेन्योर कंपनी में कितना था, उसकी ग्रेजुएटी कैलकुलेट की जाती है। फिर उसके बाद उसका बोनस चेक किया जाता है दोस्तों, अगला जो आता है, ठीक है, कि उसका बोनस कितना बन रहा है, कितना इनिशिएटिव इंसेंटिव कितना बना है, ठीक है, वो पूरा का पूरा कैलकुलेट होता है। फिर अगला आता है चेकिंग एम्प्लॉय सैलरी। अब अब आती है बात सैलरी पे कि उसकी मंथली सैलरी कितनी बन रही थी। तो मंथली सैलरी जितनी बन रही थी उसमें वो बोनस भी ऐड हो जाएगा, फिर उसमें एम्प्लॉय की ग्रेजुएटी जो है वो भी ऐड हो जाती है, ठीक है, और लीव बैलेंस वगैरह भी ऐड हो जाएगा, और साथ में नो ड्यू सर्टिफिकेट वगैरह अगर वहाँ आपने कुछ लेके रखा है तो वो उसमें डिडक्ट हो जाएगा। ये डिडक्शन में जाता है दोस्तों, नो ड्यू जो है वो डिडक्शन में जाता है। अगर नहीं लिया है तो पॉजिटिव में जाएगा, लिया है तो वो डिडक्शन में जाता है, ठीक है, ये रहता है। फिर आ, उसके बाद जैसे ही आपका एम्प्लॉय सैलरी चेक हो जाती है कि एम्प्लॉय सैलरी कितनी है, ये सारे जब पॉइंट चेक हो जाता है, फिर आखिरी में बनता है FNF sheet, full and final settlement sheet बनानी पड़ती है। जैसे full and final settlement sheet बनाते हैं आप, तो इसमें आप एक एक करके सारी चीज़ें डालते हैं। इसमें आप लीव डालते हैं, इसमें ग्रेचुइटी डालते हैं, इसमें बोनसेस डालते हैं, ये सारी शीट में आप फिल इन करते हैं, ठीक है। जैसे ही ये सारी चीज़ें आप ऐड कर देते हैं Full & Final Settlement में, तो अगला आता है अब डिडक्शन का पार्ट। पहले हम एडिशन करते हैं, फिर हम डिडक्शन करते हैं। तो डिडक्शन में क्या चीज़ें जाती हैं? डिडक्शन में यहाँ दो चीज़ जाएंगी। पहली नोटिस पीरियड जाएगा। अगर नोटिस पीरियड कोई ड्यू है, मान लीजिए कोई बंदा जो है पूरा नोटिस पीरियड नहीं सर्व किया, पंद्रह दिन का किया, पंद्रह दिन का नहीं किया, अगर एक महीने का नोटिस पीरियड है, ठीक है, तीन महीने का नोटिस पीरियड है, वहां पे बंदे ने दो महीने का किया, एक महीने का नहीं किया, तो जितना जो नोटिस पीरियड वो सर्व नहीं करता, जितने दिन का वो नोटिस पीरियड सर्व नहीं करता है, उसका डिडक्शन होगा। और साथ में जो भी आपका नो ड्यूज है, मान लीजिए आपने लैपटॉप लिया है और लैपटॉप आपने सबमिट नहीं किया, या लैपटॉप में कुछ खराबी हो गई, आपके साइड से खराबी हुई है, ठीक है, या फाइनेंस से आपने लोन लिया, लोन नहीं दिया है, या जो भी है, ठीक है, तो उनके बेसिस पे वो डिडक्शन हो जाते हैं। वो डिडक्शन होने के बाद एक प्रॉपर फाइनल FNF शीट बनती है जिसमें आपका ये सारी चीज़ें ऐड होती हैं और उसको एचआर जो है जाके अप्रूव कराते हैं मैनेजमेंट से, वो मैनेजमेंट से फिर अप्रूव होती है, ठीक है। जैसे ही वो मैनेजमेंट से अप्रूव हो जाती है, उस शीट को जो है, उस फाइनल FNF शीट को जो है अकाउंट्स डिपार्टमेंट में सबमिट कर दिया जाता है ताकि आपका पेमेंट रिलीज हो सके रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ। यहाँ डॉक्यूमेंट्स भी होना बहुत जरूरी है एचआर के पास, तो रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ उसको सबमिट कर दिया जाता है ताकि वो फाइनल पेमेंट रिलीज हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो ये एक प्रॉपर जो है ग्यारह Steps का जो है एक FNF का प्रोसेस होता है जिसको नॉर्मली फॉलो किया जाता है दोस्तों कंपनी में। अब आगे चलते हैं।
जानते हैं कि कौन-कौन से रीजंस हैं जहां पे Full & Final Settlement किया जाता है। तो सबसे पहला जो नॉर्मली होता है वो है रेजिग्नेशन। जैसे ही आपका किसी कंपनी में आप रेजिग्नेशन दे देते हैं, ठीक है, आपका रिलीविंग बनता है, जैसे आप रेजिग्नेशन देते हैं आपका Full & Final Settlement उसी समय किया जाता है और वो नॉर्मली जो है आपको 45 डेज में मिल जाता है, जैसे ही आपका आखिरी दिन होता है कंपनी में, ठीक है। उसके बाद दूसरा आता है टर्मिनेशन। अगर कंपनी ने आपको टर्मिनेट किया है उस केस पे भी जो है आपको Full & Final Settlement दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। फिर तीसरा आता है डेथ। अगर किसी एम्प्लॉय की अकस्मात मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो इस केस में भी जी आपका Full & Final Settlement किया जाता है कंपनी के साइड से, ठीक है। फिर अगला आता है रिट्रेंचमेंट। अब रिट्रेंचमेंट से मेरा यहाँ पे मतलब ये है कि कोई कंपनी जो है नया इक्विपमेंट लाती है, कुछ नया करती है, तो वो कॉस्ट कटिंग करती है। तो जब वो कॉस्ट कटिंग करती है, क्योंकि उसके साइड से चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, और वो जब कॉस्ट कटिंग करती है तो आप लोगों को जो है वो कहीं दूसरी जगह नौकरी ढूंढनी पड़ती है, इस कारण से आपको जॉब छोड़ देनी पड़ती है, ठीक है। तो जब ये सिचुएशन आती है, ऐसी कुछ आती है, ठीक है, कि कंपनी में कॉस्ट कटिंग के कारण आपको नौकरी से निकाला जाता है या ऐसा कुछ किया जाता है, तो इस केस में भी आप लोगों को Full & Final Settlement दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब अगला आता है सुपर एनुएशन। अब सुपर एनुएशन बेसिकली क्या होता है, ये पेंशन के लिए जो है फंड होता है जो कि कंपनी जमा करती है एम्प्लॉय के लिए, ठीक है। तो सुपर एनुएशन कब तक जमा होता है, जब तक आपका रिटायरमेंट का एज नहीं आ जाता, ठीक है। जब आपकी रिटायरमेंट की एज आती है तो यही सुपर एनुएशन फंड जो है आपको एज अ पेंशन के तौर पे मिल जाता है, ठीक है। तो सुपर एनुएशन के दौरान भी आपको FNF का सेटलमेंट जो है वो मिलता है दोस्तों, ठीक है। तो ये पांच तरीके में आप लोगों लोगों को पूरा FNF का सेटलमेंट दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों। बाकी जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कुछ कुछ टॉपिक्स हैं जिनके लिए मैं अगले वीडियोस में बना दूंगा। अभी जैसे आखिरी स्लाइड में हमने देखा कि सुपर एनुएशन है, ठीक है, इसके ऊपर भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा ताकि आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आए कि सुपर एनुएशन और रिट्रेंचमेंट क्या होता है। फिर उसके बाद ले ऑफ भी एक है, इन सब चीज़ों के ऊपर जो है मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें आप लोगों को अच्छे से डिस्क्राइब करूंगा और बताऊंगा कि ये चीज़ें क्या होती हैं और कब की जाती हैं, ठीक है। तो आज Full & Final Settlement में इतना ही था दोस्तों। होप करता हूँ आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा, आप लोगों के डाउट्स क्लियर हुए होंगे, क्या क्या प्रोसेस होते हैं Full & Final Settlement settlement में एचआर के लिए वो क्लियर हुआ होगा, और होप करता हूँ आप लोगों को काफ़ी मदद मिली होगी और डाउट्स क्लियर हुए होंगे। तो आशा करता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि लोगों को इसके बारे में नॉलेज हो और पता लगे कि ऐसे काम होता है किसी भी कंपनी में।
ठीक है, और उनके मन में कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है आप लोग सब्सक्राइब करते हैं, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहूँ। बस दोस्तों इसी के साथ आज के लिए इतना ही। मिलता हूँ अगले वीडियो में। आप लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।